जै माता दिफ्रेंड्स आज है नवरात्री का नवा दिन और नवरात्री के नवा दिन हमारे हाँ कन्या पूजन होता है तो मैं जिस लोकलिटी में हूँ वहाँ एक पंडाल बैठता है हम लोग सब मिलके मुहले वाले लोग यहाँ पूजा अर्चना करते हैं तो आज है नवा तो यहाँ पर कन्या पूजन हो रहा है तो आज मैंने भी कन्या पूजन के लिए माता रानी की सेवा के लिए मैंने थोड़ा थोड़ा सा मैंने हलुआ बनाया है थोड़ा सा काले चने बनाये हैं और थोड़ा मैंने पूरी बनाया है ताकि कन्याओं को भोग लगा सकूं कुछ मैं भी contribute कर सकूँ तो इसे बनाने के लिए मैंने रात में ही चने भीगो दिये थे तो सुबह उठकर मैं नहाद वाकर आ गई हूँ किचन में ताकि मैं बना सकूँ तो यहाँ पर मैंने रात में एक किलो पूरा मैंने काले चने लिये थे जिसे मैंने रात भर भीगो दिया था और ये फूल कर बड़े बड़े हो गए हैं और ये कप से मेजर करेंगे तो ये करीबन 4 कप के करीब है और इसे जब फूल गया है तो ये करीबन 8 कप के करीब है तो इसमें मैं थोड़ा सा तेजपत्ता डाल रही हूँ थोड़ा सा क्या मैंने 7-8 तेजपत्ते दिये हैं क्यों बस पानी हम इसमें डाल लेंगे तो पानी हमें उतना ही डालना है जितना हमारा चना है उससे ज्यादा लेवल उपर नहीं करना है और इसे तीन से चार सीटियां लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से पक सके तो जब तक हमारा सीटी लग रहा है तब तक हम इदर हल्वा बनाने की таयरी कर लेते हैंregas मैं ने 2 dealer और सबसे पहले मैं जास्मी बना लेती। आज मैं हल्वा में लंबिया नहीं होगा। एसे ही तो मैंने यहाँ पर गत्व आप कप से मेजर करते हाँ अगर आप एक कप ले रहे हैं तो आप तीन कप पानी का इस्तिमाल कीजिएगा तो मैंने यहाँ पर बाउल के हिसाब से आधा बाउल से थोड़ा सा कम मैंने लिया था तो उस हिसाब से मैंने पानी इसमें ले लिया है और अच्छे से इसे पिघलने देंगे तो एक तरफ मैं पानी को उबलने देती हूं चासनी बनन पूज पाठ वाला नया केसर नहीं था इसलिए मैं यूज नहीं किया है अगर आप चाहें तो आपो कर सकते हैं और इधर मैंने ही हृडवा घी डाला है मतलब मैंने करीबन एक कप के कीं मैंने इसमें सूजी दाला है। मैंने measure तो नहीं किया है पर अंदाजे से मैंने जो बरतन इस्तिमाल किया था,уз एसाब से 1-4 Cup के करीब घी है। मैं एक चॉठाइग कप गी करिब मैं इसक्साइग नहीं दाली हूँ। हलुआ में ऐसे भी अच्छा बन जाता है मैं बताऊंगी कि घी कब आपको डालना है तो जब तक हमारा लो फ्लेम पर हमें अच्छे से सूजी को भूनना है तो जब तक हमारा सूजी भून रहा है तब तक मैंने इधर ड्राइफ्रूट कुछ कट कर लिए हैं और इधर कूकर सी टी बीच में घार रहा है और में पूरी के लगा लेती हूं तो यहां पर गींहाँ िनर लिया है मैंने कोई मेजर नहीं किया है आप अंदाजे से थोड़ा नमक डाल लीजिएगा और इसमें मैंने जितना आटा लिया था न उसे साब से थोड़ा सा मैंने रोगन डाल दिया है थोड़ा सा मतलब ओयल डाला है और यहां पर मैंने मुमफली का तेल का इस्तमाल किया है और सबस सूजी अच्छे से हमें भुनना है, सूजी भुनने के लिए आप थोड़ा सा पेसेंस रखिएगा, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, तो हलुआ जो है बहुत अच्छा बनेगा, तो यहाँ पर जो हमारा आटा है वो भी गुत कर तयार हो गया है, तो बस हमें इसे मिक्स कर ल और यहाँ पर जब तक हमारा आटा गुत रहा था तब तक हमारा सूजी भी अच्छे से भुन गया है, तो जो हमने चासनी के लिए बनाया था, जो हम आधा पहले डाल लेंगे, क्योंकि एक साथ डालने पर गुठलियां पढ़ने कर भी चांसेस हैं, तो एक बार आधा मैंन चासनी बनाया था, उसे दो लिया है, उसे पोच लिया है, और उसी में मैंने दो चममच, जो रेगुलर खाने वाले चममच है न, मैं उसी से घी ली हूँ, घी डाल लेंगे, और उसके बाद जो हमने ड्राइफ़ूट कट करके रखा था न, वो हम भून लेंगे, तो यह प इसे डाल लेंगे हमारे हलुए में तो मैंने हलुए में डाल लिया है और आप देख सकते हैं फटा-फट यह बन गया है और बस इसे हम गाढ़ा होने देंगे पकने देंगे सूजी को हम अच्छे से फूलने के लिए देंगे तो बस हमें बीच-बीच में इसे चलाते रहना है और ये देखे जब सूजी अच्छे से फूल जाएगी तो उसके बाद मैं घी डालूँगी तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच घी डाला है थोड़ा सा और मैं इसमें घी डालूँगी इसके बाद आपको जितना भर-भर के घी डालना है आप घी डाल सकते हैं यह इस तरह से भी हल्वा बहुत स्वार्डिस्ट लगता है आप एक बार जरू ट्राइ कीजेगा आप देख सकते हैं जो हल्वा है वो घी छोड़ रहा है और कैसे एक जगा बाइंड हो रहा है इसका मतलब है कि जो हमने हल्वा बनाया है वो बनकर तयार है इसका आप टेक्श्चर देख सकते हैं हल्वे का कितना अच्छा आया है और यह टेक्श्चर आपको लंबे समय तक बरकरार रहेगी तो बस हम इसे साइड कर लेंगे और यहाँ पर जो हमने चना को बॉयल किया था वह बिए अच्छे से बॉयल हो गया है तीन §4 सीटिया आ गए है तो आपको हो सकते हैं तो आप थोड़ा सा ठंडा कर लें ऐसे ग्राइं तो बस मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ थोड़ा सा दरदरा थोड़ा सा मैंने पीस लिया है ग्राइंड कर लिया है तो इसे रखते हैं साइड और यहां पर कुछ सुखे मसाले लेंगे तो मैंने यहां पर छे चम्मच के करीब मैंने धनिया पाउडर लिया है दो चम्मच ह शात मिर्च लिया है तीखा अपकने अनुसार ले सकते हैं बचचों को देना है बच अकिलाना इसलिए मैंने थोड़ा मैंने हींग डाला है जब जीरा अच्छे से चटक जाएगा जीरा में क्रैकल आ जाएगी तो बस इस स्टेज पर हमने जो मिर्च और अद्रक को चौप करके रखा है कट करके वो हम इसमें डाल लेंगे और मिर्च और अद्रक को भी थोड़ा सा इसमें पकने देंगे कुछ सेकंड के पकने के बाद जो हमने मसाले तयार किया है घोल कर सूखे मसाले वो हम डाल लेंगे इस तरह से मसालों को डालने से मसाले भी अच्छे से फूल जाते हैं और जो टेस्ट आता है बहुत ही लाजबाब आता है तो बस हम इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे जब तक इसमें से पानी सूख न जाए, आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये भून कर तयार हुआ है, कितने बवल सार है, जब ये मसाले भून जाएंगे तो हम इसमें जो हमने चैने को पीसके रखा है ना, वो हम इसमें ड पाका ले ना है, भून ले ना है, तो आप देख सकते हैं, ये कितना अच्छा कडाही छोड रहा है, ओल रिलीज हो रहा हूं, तो बस हम क्या करेंगे जो हमने चने को बोईल किया है न मैंने पानी के साथ ही डाल दिया है, क्योंकि मैंने बहुत ज़ादा पानी इसमें नहीं लिया था, मैंने थोड़ा ही पानी इसमें छोड़ा था बॉयल करते समय ही मैंने बहुत ज़्यादा पानी इस्तेमाल नहीं किया था और साथ में ही मैं डाल दे रही हूँ काली मिर्च का पाउडर तो मैंने एक बड़ा चम्मच की करी मैंने कली मिर्च मेर्च का पाउडर लिया है और यू है प्लंकी जीरा पाउडर लिया है आप देख सकते हैं पानी खतम हो गया है पानी हलका फूल का लटपट बचा हुआ है तो बस इसके ऊपर से मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है जिसे मैं बारिक कट करके मैं डाल दे रही हूं और बस हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसे दो मिनट के लिए और कुक कर लेंग तो अगर हम इसी स्टेज पर सूखा बनाएंगे ना तो जब खाने का टाइम आएगा ना तो एक-एक दाने अलग-अलग हो जाएंगे तो कभी कबार क्या होता है कि बच्चों को उतना पसंद नहीं पड़ता है और इधर मैंने कडाही में तेल डाल लिया है ताकि मैं पूर इसे ही तेल ले लिया है और इसे बेल लेंगे अच्छे से बेलने के बाद हम इसे डाल लेते हैं और आपकी पूरिया जो है थोड़ा दर समझ भी गई है तो जो पूरिया बनेगी ना वो बहुत ही फूली-फूली सी बनकर रेडी होगी तो आप देख सकते हैं जो हमारी कुमारी कन्याओं के लिए बोग के लिए है वो बनकर तयार है और जो हमारा सूजी है वो भी कितना सौफ्ट है अभी तक यह एकदम ठंडा हो गया है फिर भी यह सौफ्ट-सौफ्ट है तो कैसी लगी हमारी आज की कन्या पूजन की भोग की रेसिपी जरूर कमेंट बॉक् के लिए बनकर लाई कंबोस्त।